तो फाइनली आज मैं इस सहर का सबसे बड़ा बिजनसमेन और सबसे अमीर आदमी बन चुका हूँ और मैं अपने मम्मी पापा की एनवर्सरी के लिए ये बड़ा घर खरीदिने आया हूँ और ओहो मेरी रॉस रोयल कितनी ज़्यादा चमक रही है लेकिन यार अभी तक मेरा फ्रेंड नहीं आया कहा गिया ओ भाई वो रहा जल्दी आओ या अरे भाई अचानक से मुझे यहां क्यों बुलाया सबसे पहले तु ये घर देख और बोल कैसा लग रहा है क्योंकि ये घर मैं अपने मम्मी पापा को गिफ्ट करूँगा अरे भाई तु पागल है क्या तु उन मम्मी पापा को गिफ्ट करना चाता है जिन्होंने तुझे घर से बाहर निकाल दिया और खाने तक के पैसे नहीं दिया और तुझे तब से लेकर आज तक देखने तक नहीं आये तु जिंदा है की मर गया अरे यार कोचिंग तो पढ़ लिया लेकिन मेरे को आज बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है घर जाने से और आज मेरे तेंथ क्लास का रिजल्ट आने वाला है और मैंने लिटरली यार कुछ नहीं लिखा था ओ भाई टाइम तो हो गया रिजल्ट आने का चलो देखते हैं और ये डाला रोल लंबर ओ भाई यार मैं तो फेल हो गया और आज पास के लोग मेरा बहुत ही ज्यादा मज़ा कुणाएंगे और अगर मेरे पापा को पता चलेगा तो क्या होगा अरे पिंटु बेटा आज तुम्हारे पापा बता रहे थे कि तुम्हारे रिजल्ट आने वाला है अरे अंटी जी जब आएगा तो बता दूँगा ना यार क्या फाइदा जले पे नमक शिडखना आई घर का तरवाजा तो बंद है मम्मी पापा कहा गए अब नालायक पीछे तो देखा कर ओ आप दोनों पीछे क्या कर रहे हो अरे पडोस की लड़की ने टॉप किया है उसी के हाँ लड़ू खाने गया था और टॉप से तो याद आया आज तेरा भी तो रिजल्ट था ना अरे पापा मैं नहीं ओ रिजल्ट है औरे सिधा सिधा बोलना तूफेलों गया और तेरी वजयसे हम दोनों कितनी ज्यादा बेश्ती हुई तूप picture नहीं देखना चाता तो ने तो हमें कही मूँ दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा लौट कर माताा न चला जा यहां से ठीक है जैसा आप लोग कहें मैं दुभारा कभी आपको अपनी सकल नहीं दिखाऊंगा और जिसके बाद मेरे सभी दोस्तों ने मुझसे बाते करना छोड़ दिया और मुझे इग्नोर करने लगे और एक दिन अरे भाई वाव कितनी अच्छी हाया भूसा खड़ी है यार एक दिन ड्राइव करने को मिल जाता तो क्या ही मजाता लेकिन छोड़ो ये अपनी किस्मत में कहां और आज एक हफ़ते से जादा हो गए मेरे सभी कपड़े फट चुके है और मैंने दो दिन से कुछ नहीं खाया है और मुझे बहुत ही तेज भूख लगी है और मेरे घरवालों ने भी निकाल दिया है कुछी महीनों में मैं उस बाइक के सोरूम को थार के सोरूम में बदल देता हूँ और धीरे धीरे मेरा बिजनेस चलने लगता है तो मैं हर मॉडल की बाइक और हर तरह की कार लखने लगता हूँ और आज मेरे बिजनेस को ग्रोव वे चार साल हो गए और मेरी पूरी नेट वर्थ पचास करोन से भी जादा है और हाल में ही मैंने एक नई रॉल्स रॉयली है जो कि इस सिटी में मेरे सिवा किसी के पास नहीं है तो ड्राइबर क्या हुआ चलें ओफिस तो सबसे पहले चलो ऑफिस में सारा काम निपटा देते हैं फिर चलते हैं तो ऑफिस तो पहुच चुके हैं ओ भाई गारिया तो बाहर लगी हुई है मतलब वर्कर जल्दी आ गए ये रहा फाइनली मेरा ओफिस जो मैंने चार सालों में इतना बड़ा बनाया हुआ है तो ओफिस का काम तो खतम हो गया है और कल मेली मम्मी पापा का एनिवर्सरी है तो मैंने सुचा क्यों न ये बड़ा सा घर उन्हें दिये दिया जाये अरे बेटा उस दिन घर से क्या निकाला तुम तो यार सच मुच वापस नहीं आए अरे पापा ये सब छोड़ो आप बस गाड़ी में बैठो मुझे आपको कुछ दिखाना है इसलिए मैंने आपके लिए आपकी मन पसंदीदा थार लेकर आया हूँ अच्छा बेटा ये बताओ ये थार और वो रॉल्स रॉयल तुमारी है क्या हाँ जी पापा मेरी है भू जी हमारा बेटा तो बहुती बड़ा आदमी बन गया है लगता है लो पापा ममी पहुच गए और आप जो ये सामने गाडियों का सुरूम देख रहे हो ये भी मेरी है अरे बेटा तुने मेरे को ये किसके घर पे ले आया अरे पापा पहले गाड़ी से उतरोगे तब आपको बता चलेगा इसलिए मैंने आप दोनों की लिया और हम सबके लिए ये बड़ा सा घर लिया है आपको उस छोटे घर में रहने की कोई जरूरत नहीं अरे बेटा तु कितना अच्छा है हम दोनों ने कुछ नहीं समझा और आज वो मेरे पास सब कुछ है जो मैं कभी सपने में देखा करता था लेकिन अगर मेरे बाबा अपने मेरे को घर से नहीं निकालना होता तो शायद ही मैं आज इतना बड़ा आमीर आदमी बनता और क्या मुझे ऐसी ही स्टोरी वीडियो बनानी चाहिए कमेंट करके बद